हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका you learn में। आज मैं आपको डायमेंशनिंग के कुछ जनरल रूल के बारे में बताऊंगा, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमारे पास कुछ जनरल रूल है डायमेंशनिंग करने के लिए। तो फर्स्ट में हमारे पास aligned system of dimensioning is recommended. तो मैंने आपको placing of dimension में बताया था अलाइंड सिस्टम और यूनिडायरेक्शनल सिस्टम। तो यहाँ पे एनडी भट्ट बुक हमको रिकमेंड कर रहा है अलाइंड सिस्टम के थ्रू डायमेंशनिंग करने के लिए। तो हमको अलाइंड सिस्टम में तो आपको पता होगा कि हम एक्सटेंशन लाइन लेते हैं और उसमें जो हमारा डायमेंशन लाइन होता है उसके बॉटम में हमें बॉटम से देखना होता है और इसका डायमेंशन लिखते हैं। यही अगर हमारा हॉरिजॉन्टल डायमेंशन लाइन अगर रहेगा तो हमें राइट साइड से देखना होता है, यानी कि हमको यहाँ डायमेंशन लिखना होगा। तो दूसरा रूल है हमारा dimensioning should be done so completely that further calculation और assumption of any dimension और direct measurement from the drawing is not necessary. तो जैसे कोई इंजीनियर अगर कोई ड्राइंग बनाता है या हम कुछ ड्राइंग ड्रॉ करते हैं तो तो उसका हमको सारा डायमेंशनिंग एक बार में कंप्लीट कर देना चाहिए। ऐसा नहीं कि मान चलिए हम इसको इसका बिना कुछ जैसे इसको डायमेंशनिंग करते हैं तो हमको इसमें डायमेंशनिंग में कुछ छोड़ना नहीं चाहिए। ऐसा नहीं कि हम कुछ इसमें छोड़ दिए और बाद में फिर हमको डायमेंशन कहीं पे छूट गया तो बाद में करना पड़े। तो इसके लिए हमें एक ही बार में पूरा कंप्लीट डायमेंशन करना होता है। तीसरा है हमारा every dimension must be given but none should be given more than once. जैसे कि हमको इसका डायमेंशन थर्टी दे दिया है तो अब जरूरी नहीं है कि नीचे भी हमको ये यहाँ भी होना नेसेसरी है। यहाँ नहीं भी होगा तो हमको समझ जाना है कि नीचे भी थर्टी है। तो जैसे अगर हमारा यहाँ दिया हुआ है टेन, तो हमको समझ लेना होगा कि ये जो पोर्शन है हमारा ये ये भी टेन होगा। अगर हमको ये दिया हुआ है ये टेन है तो हमको समझ जाना चाहिए कि हमारा यहाँ जो होगा वो भी टेन ही होगा।
तो चौथा है हमारा, a dimension should be placed on the view where its use is shown clear and more easily. तो जैसे यहाँ पे हमारे पास किसी ऑब्जेक्ट का ये टॉप व्यू है, ये फ्रंट व्यू है और ये हमारा साइड साइड व्यू है। तो जैसे हम देखिए ये जो हमारा होल है ये इसका ही यहाँ हेडन लाइन में प्रोजेक्शन हुआ है, लेकिन हमको यहाँ नहीं लिख के हम किसी वैसे व्यू पर कर दे जिससे हमको पता चल जाए कि यहाँ भी उसका उतना ही डायमेंशन होगा और साइड व्यू में उतना ही। तो हम यहाँ से एक लेडर लाइन ड्रॉ करके लिख देते हैं, तो हमको खुद पता चल जाएगा यहाँ जो हमें यहाँ जो हमें डायमेंशन होगा वो भी क्यू ट्वेंटी होगा और यहाँ का भी डायमेंशन क्यू ट्वेंटी ही होगा। तो ज़रूरी नहीं है कि वो हमें ये देखना है कि कहाँ पे हमें डायमेंशनिंग डायमेंशन लेना है जिससे कि हमें हर एक व्यू में पता चल जाए। तो पांचवा है हमारा dimension should be place outside the view unless they are clearer and more easily read inside. तो इसमें हमको कहा जा रहा है कि अगर हम किसी व्यू में अगर हम इनसाइड में करते हैं तो उससे अच्छा है कि हमें इसका डायमेंशनिंग आउटसाइड में करना चाहिए, इनसाइड के बदले हमें आउटसाइड में करना ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो छठा है हमारा एन आउटलाइन और a centre line should never be used as a dimension line but a centre line may be extend to serve as an extension line. तो हमको यहाँ कह रहा है कि ये जो हमारा सेंटर लाइन है इसको हम कभी डायमेंशन लाइन की तरह यूज नहीं कर सकते हैं। तो जैसे अगर जैसे इसको डायमेंशन लाइन बना रहे हैं, ये अगर हम बना के यहाँ लिख दिए इसका फिफ्टी, ये हमारा गलत है, ये हमें यूज नहीं करना है कभी भी, ना ही हम हमको आउटलाइन में लिखना है और ना ही कभी हमें सेंटर लाइन में। लेकिन हम सेंटर लाइन जो ये हमारा है इसको आगे बढ़ा के एक्सटेंशन लाइन में सर्व कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ मैंने मैं सेंटर लाइन को एक्सटेंशन लाइन में सर्व कर रहा हूँ। चलिए इसको मैं लिख देता हूँ, ये हमारा फिफ्टीन हो गया। और यहाँ भी एक्सटेंशन सेंटर लाइन को एक्सटेंशन लाइन में सर्व कर दिए हैं और ये हुआ हमारा डायमेंशन। और सातवां है mutual crossing of dimension line and dimensioning between hidden line should be avoid avoid dimension line should not cross any other line of the drawing. तो यहाँ पे देखिए मैंने जितना भी डायमेंशन लाइन लिया है वो डायमेंशन लाइन कभी भी किसी को क्रॉस नहीं कर रहा है। देखिए ये जो भी हमारा डायमेंशन लाइन है वो किसी भी दूसरे लाइन को टच नहीं कर रहा है, ना ही क्रॉस कर रहा है। लेकिन अगर किसी व्यू में अगर हमारा हिडन लाइन है, ये डॉटेड हिडन लाइन जो है हमारा, ये अगर डायमेंशनिंग अगर करने वक्त इसे अगर क्रॉस कर दिए तो ये चलेगा। तो ये सब थे हमारे कुछ general rules of dimensioning. Thank you guys, please support me और इसी तरह वीडियो देखिए, और जो भी इसमें कुछ दिक्कत आए या प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट हमें ज़रूर करें। Thank you guys, thank you so much.